नमस्कार अभ्यर्थियों, आप सभी का स्वागत है हिंदी साहित्य वैकल्पिक विषय में। आज हम बात करने वाले हैं भाषा विज्ञान से संबंधित। आपका जो सिलेबस है भाषा विज्ञान, उसमें एक टॉपिक है स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान राष्ट्रभाषा के रूप में हिंदी का विकास। ये एक टॉपिक है। इस टॉपिक में भिन्न भिन्न रूप में आपसे प्रश्न पूछा जा रहा है कि किस प्रकार उस समय हिंदी का विकास हो रहा है और उस विकास में कैसे साहित्यिक संस्थाएं, यानी कि अलग अलग संस्थाएं, चाहे वो साहित्यिक हो, सामाजिक हो, धार्मिक संस्थाएं हैं, या फिर ऐसे व्यक्तित्व जो हिंदी भाषी है या गैर हिंदी भाषी है। तो आपको पता है उसमें बहुत सारे ब्रिटिश हैं जिन्होंने हिंदी के विकास में बहुत सारे कार्य किए थे। तो उसी में एक सबसे महत्वपूर्ण आप देखोगे व्यक्तित्व है, वो है गांधी जी, क्योंकि उनका बहुत बड़ा एक रोल था हिंदी और उसके राष्ट्रभाषा के विकास में। तो आज हम उन्हीं टॉपिक पर चर्चा करने वाले हैं। आपसे प्रश्न यह भी पूछ ले कभी कि स्वतंत्रता पूर्व कांग्रेस के जो व्यक्तित्व थे, जो नेता थे, उनका क्या योगदान रहा, तो भी आपको आज की इस वीडियो में बहुत सारे तथ्यपरक जानकारी मिलेगा। आपको पता है कि महात्मा गांधी हिंदी भाषा और उससे संबंधित बहुत सारी बातें उन्होंने कहा है, जो संभवतः आपको पता भी हो सकता है या फिर इनकी जानकारी आपको अलग अलग रूपों में दिखाई देता। उसका मैं एक कॉन्क्रीट यानी एक जगह इकट्ठा करके आपके सामने लाया हूं ताकि आप इसको देख सकें, क्योंकि गांधी जी पे जब प्रश्न पूछा जा रहा है तो आपको ये फैक्ट पता होना चाहिए, क्योंकि इन्हीं फैक्ट के बदौलत आप एक बेहतर उत्तर लेखन लिख सकते हैं। गांधी जी ने बहुत कुछ कहा था राष्ट्रभाषा को लेकर। उनका एक पहला स्टेटमेंट है कि राष्ट्र के लिए राष्ट्रभाषा को नितांत आवश्यक मानते हुए कहते हैं कि इसके बिना क्या है, राष्ट्र गूंगा है। आपको पता है कि जब हिंदी उर्दू विवाद हुआ, <clears throat> जो हिंदुस्तानी शैली रही खड़ी बोली की, उस पर भी उन्होंने बहुत सारी टिप्पणियां दी थी। तो यदि हिंदुस्तानी के परिचय पर UPSC सवाल पूछ चुका है तो वहां पर भी इनके ये जो महत्वपूर्ण कथन है आपके बहुत काम आने वाले हैं। वो कहते हैं कि हिंदी का प्रश्न एक स्वराज का प्रश्न है, यानी कि हिंदी के विकास को लेकर हिंदी किस प्रकार राष्ट्रीय एकता को पिरोई थी स्वतंत्रता संग्राम पे, इस पर भी प्रश्न आ चुका है। तो वहां पर भी ये तथ्य आपके बहुत काम का है। आपको गांधी जी के इन सारे तथ्यों को, आंकड़ों को वहां पे रखना है और अपने उत्तर को बेहतर करना है। उन्होंने राष्ट्रभाषा के रूप में सामने रखकर भाषा समस्या पर गंभीर विचार किया।
और 1917 ईस्वी के भड़ौच में आयोजित गुजरात शिक्षा परिषद के अधिवेशन में सभापति पद से भाषण देते हुए गांधी जी ने बहुत कुछ कहा था। आपको पता है गांधी जी गुजरात से थे, यानी गैर हिंदी भाषी थे, फिर भी उन्होंने हिंदी की महत्ता को समझा कि हिंदी के अंदर एक ऐसा तत्व है जो संपूर्ण भारत को क्या कर सकता है, आपस में जोड़ सकता है। और एक बहुत बड़ी वजह रही कि गांधी जी से सभी लोग क्या करते थे, प्रेम करते थे, वो चाहे किसी भाषा, धर्म, संप्रदाय जुड़े हुए लोग हों। तो इसलिए गांधी जी की ये उक्ति बड़ा ही महत्वपूर्ण है। उन्होंने राष्ट्रभाषा के लिए 5 लक्षण यानी शर्त जो है वो उस चीज को स्वीकार करते हैं। तो जहां पर राष्ट्रभाषा संबंधित आपको प्रश्न बनेगा वहां पर भी ये तथ्य बहुत ही महत्वपूर्ण है। आपको पता है कई बार आपको सीधा राष्ट्रभाषा से प्रश्न पूछ लेता है, आपको राजभाषा, संपर्क भाषा और राष्ट्रभाषा के बीच की तुलनात्मक चीजें पूछ ली जाती है। तो वहां पर गांधी जी के द्वारा निर्धारित ये जो 5 लक्षण है इसको आपको बताना होगा, लिखना होगा। इसमें पहले कहते हैं कि अमलदार अर्थात जो राजकीय अधिकारी हैं उनके लिए भाषा सरल होनी चाहिए। अब जब राजभाषा की हम बात करते हैं तो उसमें कई तरह की जटिलताएं हैं, ये तत्व वहां पर भी आ सकता है। दूसरा बिंदु है, यह जरूरी है कि भारतवर्ष के बहुत से लोग उस भाषा को बोलते हो, अर्थात कहने का मतलब यह है कि भाषा कैसी होनी चाहिए, ये भावनात्मक संकल्पना है जो बहुत सारे लोग बोलते हों। <clears throat> तीसरा उनका तथ्य है कि उस भाषा के द्वारा भारतवर्ष का अपनी धार्मिक, आर्थिक और राजनीतिक व्यवहार हो सकना चाहिए। और जाहिर सी बात है हिंदी के अंदर <clears throat> ये गुण विद्यमान है। चौथा बिंदु है, राष्ट्र के लिए वह भाषा आसान होनी चाहिए। पांचवा तथ्य है, उस भाषा का विचार करते समय किसी भी क्षणिक या अल्पस्थायी स्थिति पर जोर नहीं देना चाहिए। ये पांचवा बिंदु बड़ा महत्वपूर्ण है। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं। गांधी जी 1931 में कहते हैं कि यदि स्वराज अंग्रेजी पढ़े लिखे भारतवासियों का है और केवल उनके लिए, तो संपर्क भाषा अवश्य अंग्रेजी होगी। यदि वह करोड़ों करोड़ों भूखे लोगों, करोड़ों निरक्षर लोगों, निरक्षर स्त्रियों, सताई व छूतों के लिए है, तो संपर्क भाषा केवल हिंदी हो सकती है। अब जब प्रश्न आपके सामने संपर्क भाषा हिंदी पे पूछा जा रहा है तो ये उनका महत्वपूर्ण कथन है, आप इसका प्रयोग करते हुए भूमिका लिख सकते हैं या फिर आप निष्कर्ष में इस बात को लिख सकते हैं, क्योंकि संपर्क भाषा पे भी आपसे प्रश्न पूछा जाता है 10 नंबर का, 15 नंबर का। तो ये स्टेटमेंट बहुत ही महत्वपूर्ण है, आपको वहां पे इसका प्रयोग करना है। ये फैक्ट जो है हिंद स्वराज में 1909 में उन्होंने कहा है। तो जहां पर आपको हिंदी और हिंदी के विमर्श का प्रश्न पूछ रहा है विकास को लेकर, वहां पर भी आप ये तथ्य दे सकते हैं। अगला तथ्य है कि अंग्रेजी भाषा हमारे राष्ट्र के पांव में बड़ी क्या है, बेड़ी बनकर पड़ी हुई। भारतीय विद्यार्थी को अंग्रेजी के मार्फत ज्ञान अर्जित करने पर कम से कम 6 वर्ष अधिक बर्बाद करने पड़ते हैं। यदि हमें एक विदेशी भाषा पर अधिकार पाने के लिए जीवन के अमूल्य वर्ष लगा देने पड़े तो फिर और क्या हो सकता है। अब जाहिर सी बात है कि अभी आप देखो कि बहुत सारे ऐसे अभ्यर्थी हैं जिनकी मातृभाषा हिंदी रही है फिर उनके अपने क्षेत्रीय भाषा रही है, अंग्रेजी के जोर की वजह से उनकी जो वास्तविक स्थिति है वह निकल कर नहीं आती है। और यूनेस्को भी कहती है कि किसी भी व्यक्ति का जो उसका बौद्धिक विकास होता है उसकी मातृभाषा में सबसे बेहतर ढंग से होता है। तो प्रत्येक व्यक्ति को हमेशा अपनी मातृभाषा में ही शिक्षा देनी चाहिए, उसी से उसका मानसिक विकास होता है। ये बेहद जरूरी है। तो ये भी गांधी जी के द्वारा जो दिया गया ये कथन है आपके लिए बड़ा महत्वपूर्ण हो जाता है। अगला है कि जिस भाषा में तुलसीदास जैसे कवि ने कविता की हो वह अत्यंत पवित्र है, उसके सामने कोई भाषा ठहर नहीं सकती है। अब ये ऐसा कथन है जिसका प्रयोग आप तुलसीदास के वहां पर भी कर सकते हो, उनके विमर्श में, भाषिक विमर्श में भी ये आप तथ्य का प्रयोग कर सकते हो। गांधी जी आगे कहते हैं, हिंदी हिंदुस्तान के शिक्षित समुदाय की सामान्य भाषा हो सकती है, यह बात निर्विवाद सिद्ध है। जिस स्थान को अंग्रेजी भाषा आजकल लेने का प्रयत्न कर रही है और जिसे लेना उसके लिए असंभव है, वही स्थान हिंदी को मिलना चाहिए, क्योंकि हिंदी का उस पर पूर्ण अधिकार है। यह स्थान अंग्रेजी को नहीं मिल सकता क्योंकि वह विदेशी भाषा है और हमारे लिए बड़ा कठिन है। तो जहां पर भी आपको हिंदी के सामने चुनौतियां, उसके विमर्श, वहां पर भी इस तथ्य को आपको प्रयोग करना है, लिखना है। आपके उत्तर बेहतर होंगे इन कथनों के माध्यम से। अब एक बड़ा ही महत्वपूर्ण ये कथन है, इसका प्रयोग आप कई जगह कर सकते हो कि हिंदी भाषा वो भाषा है जिसको उत्तर में हिंदू वो मुसलमान बोलते हैं और जो नागरी और फारसी लिपि में लिखी जाती है। यह हिंदी एकदम संस्कृतमयी नहीं है और नहीं एकदम फारसी शब्दों से लदी है। आपको पता है हिंदुस्तानी शैली जो थी खड़ी बोली की, हिंदुस्तानी को लेकर टिप्पणी को गांधी जी इसी को ही चाहते थे कि आगे बढ़े। तो हिंदी उर्दू का जब विवाद हुआ उस चीज में भी मैं महत्वपूर्ण है कथन। फिर आपको हिंदुस्तानी शैली का जो प्रश्न है वहां भी लिख सकते हो, या फिर जब हिंदी के विकास को लेकर या स्वतंत्रता पूर्व किस प्रकार हिंदी के विकास को लेकर जो अलग अलग चीज चल रही थी उस चीज में भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। ये देखिए, भाषा को लेकर आपको पता है कई प्रकार की विमर्श आते हैं, और चूंकि अभी जो हमारा एक सांप्रदायिक विमर्श जो चल रहा है, आपको पता है कि ये तो हमारे देश में हमेशा चलता रहा है, उसको लेकर हम भाषा को भी जद में ले लेते हैं। तो जबकि भाषा क्या है, एक नदी की तरह है। गांधी जी कहते हैं कि हिंदी और उर्दू क्या है, नदियां हैं और हिंदुस्तानी सागर है। हिंदी और उर्दू दोनों का आपस में झगड़ा नहीं करना चाहिए, दोनों का मुकाबला तो अंग्रेजी से। कितनी खूबसूरत बात उन्होंने कहा है कि हम जब भाषिक स्तर पर ही विवादित रहेंगे, आपस में लड़ेंगे, तो हमारा जो मुख्य रूप से जो चुनौती है उस चुनौती से हम दूर होंगे। जैसे आज के दौर में क्या है, हम अपने ही देश में अपने ही लोगों जो अलग अलग धर्म संप्रदाय मजहब से ताल्लुकात रखते हैं उनसे झगड़ा करेंगे तो हमारे राष्ट्र की जो वास्तविक चुनौती है उससे कैसे हम लड़ पाएंगे, कैसे जूझ पाएंगे। तो बेहद जरूरी रहता है गांधी जी का ये स्टेटमेंट।
ये पढ़िए, क्या कहते हैं गांधी जी कि मैं यदि तानाशाह होता, अर्थात मेरा बस चलता, तो आज ही विदेशी भाषा में शिक्षा देना बंद कर देता, सारे अध्यापकों को स्वदेशी भाषाएं अपनाने पर मजबूर कर देता, जो आनाकानी करते उन्हें बर्खास्त कर देता। मैं पाठ्य पुस्तकों की तैयारी का इंतजार नहीं करूंगा, वे तो माध्यम के परिवर्तन के पीछे पीछे अपने आप चली आएंगी। यह एक ऐसी बुराई है जिसका तुरंत इलाज होना चाहिए। यह आज भी विमर्श चलता है कि जो हमारा शिक्षा पद्धति है वो किस भाषा में होना चाहिए। हालांकि ये अलग बिंदु है, इस पर एक लंबी परिचर्चा हो सकती है, पर गांधी जी ने हिंदी को लेकर जो बात कही थी ये बड़ा महत्वपूर्ण है और आपको उत्तर लेखन में इस कथन का प्रयोग कर सकते हैं। मातृभाषा को लेकर अर्थात हिंदी को लेकर उनकी टिप्पणी बड़ा महत्वपूर्ण है। वो कहते हैं कि मेरी मातृभाषा में कितनी खामियां क्यों ना हो, मैं इससे इसी तरह चिपटा रहूंगा जिस तरह बच्चा अपनी माँ की छाती से, जो मुझे जीवनदायी दूध दे सकते है। अगर अंग्रेजी उस जगह को हड़पना चाहती है तो जिसकी वो हकदार नहीं है, मैं तो उससे सख्त नफरत करूंगा। वह कुछ लोगों के सीखने की वस्तु हो सकती है, लाखों करोड़ों की नहीं। जाहिर सी बात है, आज अंग्रेजी की वर्चस्व की वजह से ऐसे बहुत सारे व्यक्ति हैं जिनका वास्तविक जो कौशल है वो निकल कर सामने नहीं आ पाता, उनको हे दृष्टि से देखा जाता है। उनके पास बहुत चीजें होती हैं, उन्हें पता होता है अपने लैंग्वेज में, पर अंग्रेजी की अनिवार्यता की वजह से वो अपने उस भाव को क्या करते हैं, संप्रेषित नहीं कर पाते हैं। और ये बहुत बड़ी विडंबना है कि व्यक्ति जानते हुए भी भाषिक बाउंड्री की वजह से क्या है, वो अपनी स्थिति वहां पर बरकरार नहीं रख पा रहा है। उन्होंने लिपि को लेकर एक बात कही थी, तो आप जब देवनागरी लिपि वाला जब प्रश्न आएगा तो वहां पर गांधी जी की इस वक्तव्य को आप लिख सकते हैं, क्योंकि जितने वक्तव्य हैं ये आपको आंसर राइटिंग बहुत काम करेंगे। आप जब आंसर लिखोगे इस टॉपिक से संबंधित, वहां पर इस कथन के माध्यम से आप भूमिका प्रारंभ कर सकते हैं या निष्कर्ष में आप इनके कथन के माध्यम से आप उत्तर को पुष्ट कर सकते हैं। तो ये आज का जो हमारा टॉपिक था, मुख्यतः गांधी जी के जो अलग अलग कथन थे उसके माध्यम से आपको मैं सारी बातें संप्रेषित कर पाया। तो आपको उत्तर लेखन में इनका प्रयोग करना है। आप पीडीएफ चाहते हो या हिंदी साहित्य से संबंधित सामग्री, तो आपको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, उस लिंक के माध्यम से आप टेलीग्राम चैनल तक जुड़ सकते हो और हिंदी साहित्य के जो डेली अपडेट हैं, जो डेली क्वेश्चंस मिल रहा है आपको, जो डेली कंटेंट है, आप वहां से प्राप्त कर सकते हैं। वहां पर हिंदी साहित्य को लेकर बहुत सारी चीज़ें आपको मिलती है। तो आज की वीडियो में इतना ही। हम पुनः एक नए टॉपिक के माध्यम से आपसे जुड़ेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।